आप सब लोगों को नमस्कार हैं ऑनलाइन वॉरियर्स चैनल पे। आज मैं आप लोगों के लिए short note but important note paper के पॉइंट ऑफ व्यू से आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ इंपॉर्टेंट नोट, जिसको बोलते हैं Global Evacuation Exercise. इस एक्सरसाइज में हम बात करेंगे भारत सरकार द्वारा लिए गए उन तमाम कदमों के बारे में जो खास कर से दुनिया भर में फंसे हुए भारतीय हैं उनको कैसे भारत में लाए जाए। उसके लिए मैं आपके सामने आज कुछ चीजें मैं दिखाना चाहता हूं Global Evacuation Exercise, जहां पर मुझे दो चीजें दिख रही हैं। एक है वंदे भारत मिशन और दूसरा है ऑपरेशन समुद्र सेतु। इन तमाम चीजों पे आज हम बात करेंगे आप सबके सामने। तो शुरुआत करते हैं पहले पड़ाव जिसको बोलते हैं Global Evacuation Exercise के बारे में। तो ये है आपके सामने। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं कि COVID-19 से लड़ने के लिए, क्योंकि दुनिया भर में लॉकडाउन हो चुका है, कहीं भी इंटरनेशनल फ्लाइट्स या इंटरनेशनल बॉर्डर्स को सील कर रखा है, कोई इधर उधर नहीं जा सकता है। इसलिए सरकार ने जो फंसे हुए भारतीय हैं दूर दराज के देशों में, उनको कैसे निकाला जाए, उनको कैसे उनके लिए मदद सुविधा दी जाए, तो सरकार ने यहाँ पर कुछ मिशन निकाले हैं जो स्क्रीन पर आपको दिख रहे होंगे। एक का नाम है वंदे भारत मिशन और दूसरा है ऑपरेशन समुद्र सेतु और तीसरा जो मैंने ऐड किया है वो नीति आयोग का प्रोग्राम है, जिसको हम डिस्कस करेंगे, जो खास कर से एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट है नीति आयोग को, उनको यहाँ पर डिस्कशन किया गया है। हम तमाम चीजों पर बात करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले जो मेरे सामने आ रहा है वो है भारत मिशन। जब मैं वंदे भारत मिशन की बात करता हूं तो मुझे सामने नजर आता है कि बाई एयर, बाई एयर जहां पर भारत सरकार का जो विदेश मंत्रालय है, ध्यान से सुनेगा, भारत सरकार का जो विदेश मंत्रालय है उन्होंने तमाम भारतीय उच्चायोग को, जिसको हम हाई कमीशन कहें या एम्बेसी कहें, उन तमाम लोगों से संपर्क साधा है कि वो तमाम भारतीय जो फंसे हुए हैं, ध्यान से सुनेगा, वो तमाम भारतीय जो फंसे हुए हैं 12 देशों में, मैं फिर कह रहा हूं शब्दों पे जाइएगा, 12 देशों में लगभग 15,000 भारतीयों को वापस भारत में लाया जाएगा। तो सरकार का एक मिशन है जिसको ये कहता है वंदे भारत मिशन, जो है जो बनाया गया है खास कर से उन तमाम लोगों के लिए जो फंसे हुए हैं दुनिया के तमाम इलाकों में, उनको कैसे निकाला जाए। तो उनको निकालने के लिए भारत सरकार ने अपनी तरफ से कुछ ऐतिहासिक कदम उठाए हैं।
बारह देशों से लगभग पंद्रह हजार वो लोग जिनका कोविड टेस्ट या फिर कोरोना वायरस टेस्ट नेगेटिव आएगा, उन्हीं को ही भारत में लाया जाएगा। उसके बाद फिर उन्हें चौदह दिन के लिए क्वारंटाइन भी किया जाएगा। ये जो मिशन लिया गया है ये हमें याद दिलाता है 1990 में जो एयरलिफ्ट मिशन हुआ था, जिसमें लगभग डेढ़ लाख भारतीयों को कुवैत से निकाला गया था। अगर आपको याद होगा कि आपने अक्षय कुमार की एयरलिफ्ट मूवी को देखा होगा तो किस तरीके से निकाला गया था। तो ये तमाम चीजें कहीं ना कहीं रिप्रेजेंट कर रही हैं भारत सरकार में, जिसमें भारत सरकार ने कहा है कि हम 7 मई से 13 मई तक 64 फ्लाइट, चौसठ फ्लाइट्स को हम रवाना करेंगे और वो लोग वहां से भारतीयों को यहां लेकर आएंगे अलग-अलग इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स पे। अब आपके स्क्रीन पे अगर आप स्क्रीन पे देखोगे जहां पर दुनिया का नक्शा बना हुआ है, उसके जस्ट नीचे उन तमाम देशों की लिस्ट दे रखी है कि कौन-कौन से देश से हम भारतीयों को निकालेंगे। तो सबसे पहले UAE, UK, USA, Qatar, Saudi Arab, Singapore, Malaysia, Philippines, Bangladesh, Bahrain, Kuwait और ओमान। तो ये जितने देश आपको दिख रहे हैं, इसके तहत उन लोगों को वहां से निकाला जाए, इसका प्रोसेस चल रहा है और ये शुरुआत कर दी गई है 7 मई से, आपको पता होगा। और ये जो है खास कर से जो फंसे हुए हैं उनको लाने की कवायद यहाँ पर स्टार्ट कर दी गई है। तो बात करते हैं आगे, जो अगला आपके सामने है जो बोलता है ऑपरेशन समुद्र सेतु। समुद्र सेतु के बारे में जब मैं बात करता हूं तो ये ऑपरेशन लॉन्च किया है इंडियन नेवी ने। मैं फिर कह रहा हूं, ये ऑपरेशन जो लॉन्च किया है इंडियन नेवी ने लॉन्च किया है समुद्र के रास्ते, खासकर से मालदीव की राजधानी माले में फंसे हुए उन तमाम भारतीयों को वहां से वापस लाया जाए। ध्यान से सुनेगा, वो तमाम भारतीय जो फंसे हुए हैं आपके समुद्री रास्ते के थ्रू उनको लाया जाएगा और उनको कोची पे यहां पर छोड़ा जाएगा। तो इंडियन नेवी ने ये मुद्दा उठाया है और इंडियन नेवी ने खास कर से उसके दो जहाज आईएनएस, आईएनएस जलशवा और मगर, इन दो आईएनएस के जरिए हम उन तमाम भारतीयों को यहां से लाने की बात की गई है। QUESTION क्या आ सकता है? QUESTION आ सकता है कि कौन से आईएनएस का इस्तेमाल किया गया था भारतीयों को इवैक्यूएट करने के लिए। ध्यान से सुनेगा तो कौन-कौन से हैं आपका, एक है आपका जलशवा और दूसरा है मगर। तो इन आईएनएस का इस्तेमाल किया गया था समुद्र सेतु, ऑपरेशन समुद्र सेतु में दो आईएनएस का इस्तेमाल किया गया था। QUESTION आपका यहां आ सकता है।
तो इस टाइप की चीजों को ध्यान रखिएगा, question कैसे आ सकता है ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। मैं आगे बात करता हूं, नीति आयोग ने अपनी तरफ से कुछ कदम उठाए हैं, या फिर ये कहा जाए कुछ ऐतिहासिक कदम उठाए हैं नीति आयोग ने, जिसमें नीति आयोग का कहना है कि जो हमारे एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट हैं, महत्वाकांक्षी बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट हैं, वहां पर नीति आयोग ने कोविड 19 के केसेस को, या फिर ये कहा जाए कोरोना वायरस के केसेस को ऑब्जर्व किया है, जहां ये पाया गया है कि उन 112 डिस्ट्रिक्ट में सिर्फ और सिर्फ 610 केसेस हैं जो वहां पाए गए हैं, जो नेशनल लेवल से 2% कम हैं। इसके साथ-साथ सिर्फ और सिर्फ 6 जिले ही ऐसी हैं जहां पर ये पाए गए हैं। इसके अंतर्गत नीति आयोग ने हाल में खासकर से सीनियर सिटीजन्स के लिए एक प्रोग्राम चलाया है जिसका नाम क्या है, सुरक्षित दादा दादी एंड नाना नानी प्रोग्राम। इसमें क्या होगा कि जो सीनियर सिटीजन से जो हमारे वरिष्ठ नागरिक हैं उनको सैनिटाइज किया जाए, उनको प्रिवेंटिव मेजरमेंट दिए जाए, उनका जो बिहेवियर चेंजेस आ रहा है इसके तहत उनको खाना, उनकी दवाइयां, राशन, इन तमाम चीजों को उनको सुविधा दिया जाए। तो ये प्रोग्राम है जो भारत सरकार ने चलाया है आप सबके लिए। I hope आप सभी को क्लियर होगा।